दोस्तों जैसा कि आप यह मॉडल देख रहे हैं इसी को आज हम डिसक्राइबर थे उनकी कहने पर यह मॉडल मैंने डिजाइन किया है इसकी साइज की बात करें तो 25 वाई 30 पिट है 25 वाई 30 पिट इसकी चोड़ाई है अगर मॉडल की बात करें सामने से देखते हैं तो आप चोड़ाई इसके 25 पिट और लंबाई की बात करें तो 30 पिट है इसी को आज हम डिसकस करने वाले हैं हमेशा की तरीके से हम गुजारेश आप से जरूर करना चाहेंगे अगर आपने हमारे इसमाल हाउश प्लान को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज जरूर सब्सक्राइब कर लें दोस्तों शाषद विल आइकन दवाएंच से मेरे आने वाले सभी लेटेश अपडेटिट वीडियो आप लगादार देख सकें यहाँ पर दोस्तों आपको बहुत सारी वीडियोश मिल जाते हैं अलग अलग कैटागरी के अलग अलग साइज के जो आप देखकर बनवा सकते हैं तो चलो दोस्तों स्टार्ट करते हैं इस मॉडल को डिसकस करना तो सबसे पहले हम इसको करते हैं तानस्पैरेंट जैसे कि आपको मैं हमेशा की तरीके से कोई मॉडल हो तो अपको देखे कि यह बेटरी सा लुक दिख रहा है यहाँपर transparency के means हैं आपकी दिवाले hide हो जाती है और इसके बाद का जो भी यहाँ पर बसता है वो सारा दिखने वाला होता है तो जैसे आप इसकी transparency रिमूब करते हैं तो आ जाता है original position पर original position पर front की बात करें सामने इस मैं आपको zoom करके दिखा देता हूँ यह दिखीएगा दोस्तों यह है अपका main अगर हम texture की बात करें तो यह आपका window दिया यह यहाँ पर main door है और यहाँ पर मैंने कुछ पेंड़ लगा रखे हैं और इसको जैसे आप चलते हैं इसके first floor पर ground floor पर जिसके हम बात करते हैं यह दिखें जूम करके आप entry करेंगे यह pillar दिये हैं मैंने दोस्तों यहाँ पर आपको light वगएरा लगा सकते हैं यह आपका दोस्तों bondi है उसके उपर जो नुकीले सर्गे होते हैं आप लगा सकते हैं क्योंकि बाहर का bondi है अब जैसे आप यहाँ से इंटर करते हैं तो सबसे पहले आपको मिल जाता stairs यह stairs देखी तो यहाँ से ऐसे गया है और ऐसे tilt होके मतलब की turn होकर फिर से वापस आ गया है और इसके नीचे आपका space बच जाता है यहाँ पर आप अपनी bike वगेरा खड़ी कर सकते हैं अब पर चाहे तो bike वगेरा यहाँ भी खड़ी कर सकते हैं अगर आप चाहे तो यहाँ four wheeler के लिए भी इंतिजाम कर सकते हैं फिर थोड़ा सा manage करना पड़ेगा उसका भी मैंने यहाँ पर कोई भी management नहीं किया है अब जैसे भी यहाँ इंटर करते हैं यहाँ आपको इस्टेर्स मिलती है इसके बाद आपको एक मिल जा था guest room यह देखिए आपका guest room है guest room के अगर हम door की बात करें तो यहाँ से door दिया यह एक window दिया है यह guest room हो गया side की बात करें तो यहाँ पर देखिए तीन portion आपको देखने को बिल रहे है यहाँ पर आप इसको kitchen बना सकते हैं बाहरवाले portion को यह आप depend करता है यहाँ तो आप इसको kitchen बना सकते हैं यह आपका पूजा room बना दोस्तों यहाँ पर मैंने एक पूजा घर भी बनाया यह देखिए कि पूजा घर है जिसका मैंने डोर दिया है इस bedroom से यह आप एक bedroom देख रहे हैं पीछे दो bedroom जिस पर gate लगे हैं यह दोनों एक ही size के हैं इस bedroom से पूजा घर का मैंने अंदर से यह देखिएगा अब दोर दिया है अब यह दो portion बसते हैं यह आप पर depend करता है दोस्तों आपको किसको latent bathroom बनाना है और किसको kitchen बनाना है मेरे साफ से kitchen आपका बेश रहेगा यह वाला क्योंकि यहाँ पर आपका जो window दिया है ventilation की कोई problem नहीं होगी kitchen में फिलाल वो आप इपकप पर निर्फर करता है कौन साफ kitchen और कौन सा rating बातों decide करते हैं लेकिन जो मैंने आपको बताया यह पूरा 25 वाई 30 प्रिट में model मैंने design करके बताया है आपको यह model कैसा लगा हमें comment करें और इसका जब हम last floor की बात करते हैं तो यह देखीएगा आप जैसे उपर चड़ते हैं तो यहाँ पर यह मैंने railing दिया है थोड़ा design कर दिया यह railing थोड़ा यहाँ different color की है यहाँ पर different type की है और यह आपका stair थी जो उसको डखने के लिए यह गुंटी बना दिया है और यह आपकी छद बना दिया है ventilation के लिए मैंने यहाँ पर एक rounded window दिया है और यह आपका window और चारो तरब तीन fit का approach यहाँ पर आपको boundary मिल जाता है तो यह पूरा model 25 by 30 fit में radio होकर त्यार हो जाता 3D अगर हम इसका 2D की बात करें और इसकी dimension की बात करें तो आप हमें वो भी आप यहाँ पर जो approach पीशे का room दिया वो लगभग 12-12 fit के हैं और क्योंकि आप तीन portion में divide किया है अगर आप comment करेंगे दोस्तों तो हम आपको dimension के साथ भी बताया करेंगे इन मॉडलों को तो मॉडल कैसा लगा हमें comment करेंगे बताएं अच्छा वीडियो के लाइक से जूरूड करें आपने अगर अभी तक इस प्लान को subscribe नहीं किया तो प्लीज जरूद सब्सक्राइब कर लें thanks watching